Hello friends, first of all welcome to my channel Jharkhand lab. तो फ्रेंड्स, bihar board के इंटर के छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल करके आ रही है कि उन लोग का प्रायोगिक परीक्षा यानी कि प्रैक्टिकल exam का जो है Admit Card आ चुका है। आप अपना Admit Card ऑनलाइन घर बैठे कैसे डाउनलोड कर सकते हो, आज की वीडियो में यही बताऊंगा। एंड जो भी अपडेट है फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा। और जैसे ही कक्षा दसवीं का यानी कि इंटर का सॉरी मैट्रिक का आता है फ्रेंड्स, मैं उसको बता दूंगा कि उसको कैसे डाउनलोड करना है। इसलिए आप लोग हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर पहली बार आप हमारे चैनल में आए हो तो। और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से करना अपने फ्रेंड दोस्तों के साथ। तो चलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
डाउट नोट्स बच्चों, अगर आप किसी क्वेश्चन में अटक गए या फिर आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है तो आप सिंपली उसका फोटो खींचो। फोटो खींचने के बाद उसको क्रॉप करो। क्रॉप कर देने के बाद उसको सबमिट करो। सबमिट करने के तुरंत से पाँच सेकंड के अंदर में आपको video solution देखने को मिल जाएगा। चाहे फिर वो आपका होमवर्क का क्वेश्चन हो, CBSE बोर्ड का क्वेश्चन हो, यूपी बोर्ड का क्वेश्चन हो, झारखंड बोर्ड का क्वेश्चन हो, चाहे किसी भी बोर्ड का क्वेश्चन हो, Class 6 to 12 तक का यहाँ पे सॉल्यूशन आपको देखने को मिलेगा। सभी डाउट्स क्लियर कराए जाते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर साथ साथ IIT, JEE mains, advance, NEET का सभी का क्वेश्चन सॉल्व करा जाता है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी सभी का डाउट क्लियर किया जाता है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर Live Classes अभी चल रहे हैं Class 9 to 12 Hindi English दोनों मीडियम मीडियम में। अब आपके सारे डाउट्स डाउट नोट्स पर क्लियर कराए जाएंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स तीन करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट्स को डाउनलोड करके अपना पढ़ाई यहाँ पर कर रहे हैं, तो आप लोग भी जाइए पढ़ाई कीजिए। इसका डाउनलोडिंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में।
तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा हुआ है इंटरमीडिएट की प्रायोगिक परीक्षा का प्रवेश पत्र जारी, यानी इंटरमीडिएट के जो प्रायोगिक परीक्षा बोले तो प्रैक्टिकल exam का जो प्रवेश पत्र यानी कि Admit Card आप लोग का जारी हो गया है। और इसमें यह भी मैं बताऊंगा कि कक्षा दसवीं का कब तक आ सकता है, उसका एक्सपेक्टेशन डेट मैं बताऊंगा फ्रेंड्स। इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। Bihar board ने इंटरमीडिएट वार्षिक प्रायोगिक परीक्षा 2021 में शामिल होने वाले छात्रों के लिए प्रवेश पत्र बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया है। यानी कि जो बोर्ड का ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot senior secondary dot Bihar board dot com पर जारी कर दिया गया। ठीक है, इसकी जानकारी सभी जिला शिक्षा कार्यालय को भेज दी गई। यानी इसकी जो जानकारी है कि आप लोग का Admit Card जारी कर दिया गया, इसकी जो जानकारी है वो सभी जिला को भेज दिया गया। ठीक है, इस सभी स्कूल प्रशासन प्रायोगिक विषयों की परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों का प्रवेश पत्र समिति द्वारा उपलब्ध यूजर आईडी पासवर्ड से डाउनलोड कराएंगे। यानी कि जो भी आपके स्कूल व कॉलेज हैं का जो Admit Card है वो आपके जो समिति से उन लोगों को यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल रहा है उससे उसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद उसको स्टूडेंट स्टूडेंट्स को देना है। डाउनलोड करने के बाद स्कूल का प्राचार्य एवं मुहर लगाकर छात्रों को उपलब्ध करवाया जाएगा। मतलब यहाँ पे साफ साफ बोला जा रहा है कि ये जो है आपके स्कूल वाले ही डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास भी यूज़र आईडी पासवर्ड है तो आप भी डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन डाउनलोड करने के बाद उसमें स्कूल के प्रिंसिपल का साइन और मुहर लगवाना अनिवार्य होगा। ठीक है, और अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हो तो आपको अपने स्कूल जाना होगा फ्रेंड्स। ठीक है, और स्कूल में जा कर के आप लोगों का जो है यहाँ पे आप लोगों को अपना Admit Card लेना होगा। और आप लोगों का जो यहाँ पे बिहार में जो है स्कूल कॉलेज जो है चार जनवरी से खुलने वाला है। बिहार में स्कूल कॉलेज ट्यूशन जो है आप लोग का चार जनवरी से खोल दिया जाएगा। ठीक है, ज्ञात हो कि इंटर प्रायोगिक परीक्षा नौ से अट्ठारह जनवरी तक चलेगी। यानी कि आप लोगों का जो मैट्रिक सॉरी इंटर का जो प्रायोगिक परीक्षा है फ्रेंड्स वो नौ से अट्ठारह जनवरी तक चलेगा। यानी नौ जनवरी से 18 जनवरी तक चलेगा, ठीक है। इंटर परीक्षा में सेंटअप जांच में उत्तीर्ण छात्रों के लिए ही बोर्ड Admit Card कराया जाएगा। मतलब जो है इंटर के वैसे छात्र अपने प्रैक्टिकल में exam दे पाएंगे जिनका सेंटअप में उत्तीर्ण होंगे, ठीक है। नॉन सेंटअप वाले विद्यार्थियों का प्रवेश पत्र जारी नहीं किया जाएगा। मतलब जो भी नॉन सेंटअप वाले परीक्षार्थी हैं उनका जो है Admit Card जारी नहीं किया जाएगा। बोर्ड की माने तो दिव्यांग छात्रों के लिए राइटर का विकल्प होगा। मतलब जो भी दिव्यांग छात्र हैं फ्रेंड्स उसके उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आप अपने राइटर रख सकते हो, यानी कि आप किसी भैया दीदी को अपने साथ में रख सक रख सकते हो जो कि आपका exam वो दे देंगे, ठीक है। इसके लिए दिव्यांग छात्रों को प्रमाण पत्र देना होगा। मतलब दिव्यांग है आप, ऐसा कुछ करके आपका एक सर्टिफिकेट होता होगा फ्रेंड्स, उसका आपको उनको देना होगा, ठीक है। राइटर के लिए मैट्रिक की योग्यता होनी चाहिए। मतलब राइटर जो भी आपका होगा वो मैट्रिक कम से कम पढ़ा होना चाहिए, इतना योग्यता उसके पास होना चाहिए कि मैट्रिक पास होना चाहिए, ठीक है। अगर छात्र खुद राइटर लाता है तो उन्हें इनकी जानकारी देना होगा। मतलब अगर आप खुद से छात्र जो हैं खुद से अगर राइटर ले जाते हैं तो उनको उनकी जानकारी देना होगा कि ये हमारा राइटर ही है, ये हमारा exam देंगे, ऐसा करके उनको जानकारी आपको देना होगा। आपके टीचर्स को जो भी वहाँ पर रहेंगे या प्रिंसिपल को, जैसा भी गाइडलाइंस होगा वो आपको वहाँ पर बता दिया जाएगा, ठीक है। बोर्ड की माने तो प्रायोगिक परीक्षा में संबंधित मटेरियल सभी जिला कार्यालय में एक चौबीस दिसंबर को भेजा जाएगा। मतलब जो भी प्रायोगिक परीक्षा यानी कि यहाँ पे प्रैक्टिकल exam जो भी आप लोगों का होने वाला है उसका जो भी मटेरियल है वो 24 दिसंबर को कार्यालय को भेज दिया जाएगा, ठीक है। डीईओ कार्यालय से 25 दिसंबर को सभी केंद्रों पर भेजा जाएगा। मतलब डीईओ कार्यालय से जो है 25 दिसंबर से जो भी आप लोग का प्रैक्टिकल exam का जो भी मटेरियल है वो सभी डीईओ कार्यालय सभी जगह भेजा जाएगा। मतलब आपके स्कूल कॉलेज में 25 दिसंबर से जाना स्टार्ट हो जाएगा। आपके जो भी यहाँ पर प्रायोगिक परीक्षा जो भी यहाँ पर आप लोगों का कॉपी जो भी है फ्रेंड्स जो भी कराना होता है उनको वो सारे चीज़ें भेज दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए हो जाए तैयार, Bihar board ने सभी जिला शिक्षा कार्यालय को दी जानकारी। इंटर की परीक्षा 9 से 18 जनवरी तक चलेगी। मतलब 9 तारीख से 18 जनवरी तक आप लोग का जो परीक्षा है वो चलेगी फ्रेंड्स 2021 में, ठीक है। तो आप लोग जो है अपना Admit Card खुद से डाउनलोड नहीं कर सकते। अगर आपके पास यूज़र आईडी पासवर्ड है तभी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, अदरवाइज आप लोग डाउनलोड नहीं कर सकते। अगर डाउनलोड आपको अगर अपना Admit Card लेना है तो आपको आपके स्कूल कॉलेज जाना होगा, आप लोग अपने स्कूल कॉलेज से ले सकते हो। और जो भी दिव्यांग छात्र हैं, छात्र छात्राएँ हैं, वो अपने राइटर रख सकते हैं। लेकिन अगर आप राइटर रखते हो तो उसकी योग्यता 10वीं पास होना चाहिए और साथ ही साथ उसका जानकारी आप लोगों को वहाँ पर देना होगा अपने सेंटर पर कि हमारे राइटर हैं और ये हमारा exam देंगे, ठीक है। तो चलो यार आज की वीडियो में बस इतना ही। जो भी अपडेट था मैंने बता दिया, और भी कोई अपडेट चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स में बताना, और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना। और अगर चैनल पर नए हो चैनल को फिर से बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना, क्योंकि आपको इस चैनल पर हमेशा सही जानकारी मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.